अस्सलामुअलैकुम my dear viewers, कैसे हैं आप लोग? आज मैं बनाने वाली हूँ ग्रीन वेलवेट केक। सिर्फ 30 से 35 मिनट के अंदर ये केक बन के रेडी होता है। 10 मिनट इसका बैटर बनने में लगते हैं और 20 मिनट इसे बेक होने, और इसकी क्रीम रेडी करने के लिए 5 मिनट्स लगते हैं। इसको डेकोरेट करके इतनी झटपट डिलीशियस ये केक बन के रेडी होता है, जिसके लिए मैंने एक बाउल में दो अदद अंडे डाले हैं। जर्दे और सफ़ेदी को अलग करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके अंदर फोर टेबल स्पून पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ छान कर। छानना बहुत ज़रूरी है ताकि जितने भी मोटे पार्टिकल्स हैं वो सब छन्नी में रुक जाएं। अब मैं इसे हाई स्पीड पर फाइव मिनट्स के लिए बीटर से बीट कर रही हूँ। फाइव मिनट के अंदर इसका टेक्सचर बहुत ही फॉर्मी हो जाएगा। अब इसके अंदर वन टीस्पून वनीला एसेंस डाला है और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। उसके बाद फिर से छन्नी के अंदर हम फोर टेबल स्पून मैदा, half tablespoon baking powder, half teaspoon baking soda डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट को टू स्टेप में ऐड करेंगे, पहले थोड़ा सा ऐड करें और फिर उसके बाद थोड़ा ऐड करेंगे। आहिस्ता आहिस्ता इसे मिक्स करेंगे, बहुत स्पीड में मिक्स नहीं करना कि इसमें से झाग ख़त्म हो जाए। उसके बाद इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। मिक्स करने के बाद मोल्ड में बटर पेपर लगाएं, मोल्ड को ग्रीस करके सारे बैटर को मोल्ड में डाल देंगे। पॉट को 10 मिनट्स के लिए हाई फ्लेम पे हीट किया था। अब मैं इसके अंदर बैटर रख के इसे 15 मिनट्स के लिए कवर कर दूंगी मीडियम फ्लेम पर। दूसरी तरफ हम क्रीम रेडी करेंगे, जिसके लिए एक बोल में मैंने दो कप क्रीम डाल के इसे अच्छी तरह बीट करा है। इतनी देर तक बीट करना है कि जब आप इसे स्पैचुला से उठाएं तो ये गिरे नहीं। 15 टू 20 मिनट्स के अंदर हमारा केक बेक हो जाएगा। इसे मीडियम फ्लेम पे ही बेक करना है, हाई फ्लेम पे बेक करेंगे तो नीचे से जल जाएगा। इसे ठंडा करके तीन लेयर में कट करेंगे और उसके बाद इसे दूध से सोक करेंगे। आप चाहें तो चीनी की चाशनी या जूस से भी सोक कर सकते हैं। जो हमने क्रीम बनाई है उसकी एक लेयर लगाएंगे, अच्छी तरह से सेट करें। उसके बाद केक की सेकंड लेयर लगाएंगे और फिर उसे दूध से सोक कर रही हूँ। अब इसके ऊपर सेकंड लेयर क्रीम की लगेगी। क्रीम को क्रीम को अच्छी तरह सेट करने के बाद थर्ड लेयर केक की लगेगी। फिर इसको दूध से सोक करें और फिर इसके ऊपर एक और क्रीम की लेयर लगाएं। केक की एक बारीक लेयर मैंने कट करी, उसके बाद उसे उसी पॉट के अंदर फाइव मिनट्स के लिए बेक करके चूरा कर लिया था। इससे ये चूरा थोड़ा क्रंची सा हो जाता है। इसे सेट करें, डेकोरेट करें, उसके बाद ठंडा करके आप इसे सर्व करें। ये केक टू पाउंड का बनके रेडी हुआ है। बहुत ही सॉफ्ट, डिलीशियस। आप इसे बहुत ही इजीली बगैर ओवन के बना सकते हैं। इस जैसी और रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। And if you have any question so comment down below. Keep smiling, take care, अल्लाह हाफिज़।